Hello everyone, you are watching serial Siyapaa. Channel को सब्सक्राइब कर लीजिए। बात करते हैं टीवी सीरियल yehrishtakyakehlatahai कि आज रात के एपिसोड की। तो शुरुआत में दिखाया जाएगा कि अरमान वीडियो देख रहा होगा अपने बचपन की, रोहित यहाँ पर दर्द में रो रहा होगा। तभी वो सोचेगा कि आखिर रोहित अपनी प्रॉब्लम मेरे साथ शेयर क्यों नहीं कर रहा है, वो तो हमेशा मेरे पास दौड़ कर आता था जब भी उसे कोई परेशानी होती थी। मीनवाइल रोहित यहाँ पर सोचता है सेम मेमोरी के बारे में और सोचता है कि अरमान भाई हमेशा मेरे साथ खड़े रहते थे, हमेशा मेरे बारे में सोचते थे, वो तो मेरी ज़िंदगी का एक ज़रिया थे जीने का और वो मेरे एक एंकर थे। आखिर उन्होंने मेरे साथ ऐसा क्यों किया। थोड़े टाइम के बाद Kaveri रोहित के रूम में आती है और पूछती है कि क्या चीज़ है जो तुम्हें परेशान कर रही है, तुम इस तरीके से बिहेव क्यों कर रहे हो, क्या मैंने तुम्हें अरमान की मदद लेने के लिए कहा इसलिए? अगर यही बात है तो उस केस में अरमान तुम्हारी मदद कर सकता है, वो तुम्हारे लिए ये केस ले सकता है क्योंकि अरमान तुमसे बहुत प्यार करता है और वो बहुत ही ज़्यादा खुश होगा अगर तुम भी सक्सेस होते हो तो। तभी रोहित कहता है कि मुझे अरमान भाई की हेल्प की ज़रूरत नहीं है और ना ही आपकी हेल्प की ज़रूरत है। Kaveri कहती है कि ये बात तो कंफर्म है कि तुम्हें कुछ ना कुछ तो ऐसा प्रॉब्लम है जो तुम किसी से शेयर नहीं कर रहे हो। तभी वो स्वर्णा को इनवाइट करती है अपने घर पर मनीष और सुरेखा के साथ। मनीष और सुरेखा जाने से मना कर देते हैं पोदार निवास, क्योंकि जो कुछ हुआ था आखिरी बार उसे देख कर के स्वर्णा सोचती है कि आखिर अब उनके साथ कोई और नया ड्रामा हुआ तो क्या होगा। तभी उन्हें पता चलता है रूही और अरमान के बारे में और सभी लोग बहुत ज़्यादा शौक हैं। इधर अरमान अपने कमरे में लौट आता है और वो बहुत ही ज़्यादा थका हुआ है और उसका जो लुक है वो बहुत ही ज़्यादा बेचारे वाला हो गया है और वो शौक हो जाता है ये देखकर कि उसके रूम में पूरी तरीके से मेस्ड है। तभी वो अभीरा को टॉन्ट करता है और कहता है कि तुमने मेरे रूम की क्या हालत कर दी है। तभी अभीरा उसे याद दिलाती है कि एक सेकेंड, मुझे अभी अनपैक करना है, इसलिए तुम्हें तो मुझे thanks कहना चाहिए। तभी अरमान यहाँ पर बहुत ही इरिटेट हो जाता है अभीरा से और कहता है कि तुम अभी भी अपने मुँह पर टेप लगाए घूम रही हो। तभी वो लेटर के ज़रिए उससे बात करती है। वो कहता है कि सबसे पहले तो अपना ये मुंह से टेप हटाओ, लेकिन वो हटाने से मना कर देती है और तभी डोंकी बनाती है पेपर पर। तभी क्रिश वहाँ आता है और उनसे कहता है कि नीचे पुलिस आई है। बाद में पुलिस अरमान को अरेस्ट करती है और कहती है पोदार से कि हमें आपको पुलिस स्टेशन ले जाना है अरमान, इसीलिए आप हमारे साथ कोऑपरेट कीजिए।
अरमान को कुछ भी समझ नहीं आता कि आखिर उसने करा क्या है और हर कोई बहुत ज़्यादा परेशान है अरमीन को, अरमान को यहाँ पुलिस के तरफ से ले जाता देखकर। तभी हर कोई शौक, शौक हो जाता है ये देखकर कि पुलिस गेट पर जाकर डांस करने लगती है। तभी Kaveri अनाउंस करती है it's a new year fool and ये है न्यू ईयर पार्टी। तभी Kaveri कहती है फैमिली मेम्बर से कि ये सब रोहित का आइडिया था। तभी रोहित कहता है कि हाँ, मैं आपको पनिश करना चाहता था इतना ज़्यादा मुझे प्यार करने के लिए एज अ ब्रदर। यहाँ पर इन दोनों भाइयों का मिलन हो जाता है। अरमान कहता है कि आखिर तुम्हें क्या चीज़ परेशान कर रही थी। रोहित कहता है कि सिर्फ अब ये प्रोसेस है जो हम बड़े हो गए हैं यही। थोड़े टाइम के बाद स्वर्णा वार्न करती है अभीरा को कि अगर रोहित को पता चला कि तुम्हारे और अरमान के पास के बारे में, तभी मैं कभी भी ये नहीं भूल पाऊंगी कि तुम्हारी हरकत की वजह से ही ये सब कुछ हुआ है। मीनवाइल अभीरा बहुत ज़्यादा भूखी है और वो खाने को देख रही है टेबल पर, वो अपने आप को रोक रही है क्योंकि उसके मुंह पर टेप लगा है। हालांकि वो मना कर देती है टेप को हटाने से और टेप तब तक नहीं हटाती जब तक वो अरमान की माफ़ी नहीं सुन लेती। बाद में Kaveri आती है अभीरा के पास और कहती है कि तुमने अपने मुंह पर टेप क्यों लगाया है। अभीरा उसे एक्सप्लेन करने की कोशिश करती है सिग्नल यूज़ करके, लेकिन उसका गुस्सा काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता है। अरमान तभी उनके पास आता है और अभीरा को वहाँ से ले जाता है और उसका टेप हटा देता है। इधर दिखाया जाएगा कि अभीरा मना कर देती है और वहाँ से भाग जाती है और अरमान उसे पकड़ता है और उसको वॉल के सहारे उसको खड़ा करता है और वो उसके मुंह से टेप हटाने की कोशिश करता है। दिखाया जा।